जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको Dream11 और ऑनलाइन फैंटेसी cricket खेलने के पांच बड़े फायदे और पांच बड़े नुकसान के बारे में बताऊंगा कि आपको वाकई में ऑनलाइन फैंटेसी cricket खेलना चाहिए, इससे आपको क्या फायदा होगा, क्यों आपको ऑनलाइन फैंटेसी cricket नहीं खेलना चाहिए, इससे आपको क्या नुकसान हो सकता है, क्या वाकई में आप ऑनलाइन फैंटेसी cricket खेल पैसा कमा सकते हैं या फिर आप यहाँ सिर्फ अपनी मेहनत द्वारा कमाए हुए पैसे को लुटा देंगे। दोस्तों ये कुछ एक ऐसी बेसिक चीज है जिनके बारे में फैंटेसी खेलने वाले 80% से अधिक लोग नहीं जानते, जिसके चलते सालों साल फैंटेसी खेलने के बाद भी आज तक प्रॉफिट तो दूर की बात, उनने इतना लॉस उठाया कि वो फैंटेसी cricket खेलना छोड़ चुके हैं, या फिर दोस्तों वो आज तक अपना फैंटेसी में जितना भी लॉस हुआ उसकी रिकवरी में लगे हुए हैं। आखिर में दोस्तों उनकी गलती क्या थी, उन्होंने ऐसा क्या गलत किया कि वो फैंटेसी में प्रॉफिट नहीं बना पाए, और कैसे आप आने वाले मैचेस में अपने लॉस को कवर कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे। इसी के बारे में आज मैं आपको इसी वीडियो में ना सिर्फ बताऊंगा बल्कि पूरे सिलसिलेवार तरीके से समझाऊंगा। इसलिए दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेके आखिर तक पूरा देखिए। अगर आपने आज हमारा वीडियो शुरू से आखिर तक बिना स्किप किए पूरा देखा तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आने वाले मैचेस में आप शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे। और दूसरी बात दोस्तों, आपको ऐसी शानदार जो वीडियो हमारे वो नियर फ्यूचर में देखने को मिलेंगे, इसलिए मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले फ्यूचर में हमारे सभी इंफॉर्मेटिव वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाए। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा क्यों आज तक लोगों ने फैंटेसी खेलने के बाद प्रॉफिट नहीं बनाया और दोस्तों कैसे आप आने वाले मैचेस में शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। पहले दोस्तों मैं बात करूंगा गलती की। सबसे बड़ी गलती जो दोस्तों लोगों की है, लोगों को यह नहीं पता कि फैंटेसी cricket आखिर में है क्या चीज और वास्तव में इसे खेले कैसे जाता है। क्योंकि फैंटेसी cricket खेलने वाले जो लोग हैं उन्होंने फैंटेसी cricket खेलना स्टार्ट कैसे किया, उन्होंने अपने किसी दोस्त को देखा दोस्तों, उन्होंने अपने किसी बड़े को फैंटेसी खेलते देखा, उन्होंने फैंटेसी खेलना स्टार्ट कर दिया, लेकिन उन लोगों को फैंटेसी के बारे में बेसिक नहीं पता। यहाँ दोस्तों मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहूंगा, अगर आप आज की तारीख में 10 मैच खेलते हैं और 10 मैच में आपकी टीम सिर्फ 5 मैच में अच्छा कर पा रही है, अगर आप हमारी ये वीडियो को पूरा देखते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि हमारा वीडियो देखने के बाद आपकी टीम 10 में 9 मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेगी, और क्यों करेगी ये आपको खुद मालूम चल जाएगा। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग मैंने आपको दो सवाल किए था। पहला कि उनकी क्या गलती थी कि लोग आज तक फैंटेसी के अंदर प्रॉफिट नहीं कमा पाए और कमा सकते हैं। तो हम पहले बात करते हैं दोस्तों लोगों की गलती क्या थी, क्यों आज तक वो प्रॉफिट नहीं कमा पाए और क्यों वो रिकवरी में लगे हुए हैं। सिंपल सी बात दोस्तों ये है कि आप लोगों को नहीं पता कि फैंटेसी क्या है। दोस्तों आपको मेरी ये बातें बेकार जरूर लगेंगी, लेकिन अगर आप वीडियो पूरा देखते हैं ना आपको ये पूरी चीजें समझ आ जाएंगी। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं आपको क्वेश्चन करूं फैंटेसी खेलना आपने स्टार्ट कैसे किया, आप बोलोगे यार हमने अपने दोस्तों को खेलते हुए देखा और हमने फैंटेसी खेलना स्टार्ट कर दिया। इसलिए दोस्तों आपको नहीं पता कि फैंटेसी cricket क्या है। अगर मैं आपको ये क्वेश्चन करूं फैंटेसी cricket क्या है तो मुझे दो तरह के जवाब मिलेंगे। अधिकतर जवाब ये होगा भाई ये कुछ नहीं है, पूरी तरह से एक लक पे डिपेंड करता है। अगर आपकी किस्मत अच्छी है, आपके खिलाड़ी ने अच्छा परफॉर्मेंस करा तो आप मैच को जीत जाएंगे। तो दोस्तों मैं कहना चाहूंगा जो ये सोच वाले लोग हैं उनको आज अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। अगर दोस्तों अपनी सोच बदलते हैं तो आने वाले मैच में बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे। कैसे कि वो वीडियो में आगे चल के मैं आपको बताऊंगा।
अब दोस्तों दूसरा तरह के लोग होंगे जो ना तो आज तक प्रॉफिट में ना आज तक लॉस में है, या अगर प्रॉफिट क्या थोड़ा बहुत प्रॉफिट उन लोगों ने किया है, उन लोगों का कहना होगा कि भाई ये गेम ऑफ स्किल है। अब दोस्तों मैं सवाल करता हूं, भाई ठीक है मान लो गेम ऑफ स्किल है, लेकिन गेम ऑफ स्किल होता क्या है? तो दोस्तों मुझे सिर्फ इतना जवाब मिलेगा कि गेम ऑफ स्किल होता है कि आपकी स्किल और नॉलेज, इन दो चीजों का इस्तेमाल कर आप अपने एक टीम बनाएंगे और आपकी टीम कितना पॉइंट स्कोर करता है उस पर डिपेंड करता है कि आज आप कितने पैसे फोन करने वाले हैं। फैंटेसी के बारे में इतना जानते हैं, गेम ऑफ स्किल है, जब अपनी स्किल और नॉलेज का इस्तेमाल कर टीम बनाएंगे और पैसे कमाएंगे तो फिर दोस्तों आपने बड़ी गलती की है और कहीं आपका यही तो सबसे बड़ा कारण नहीं है कि आज तक आप फैंटेसी की फील्ड में प्रॉफिट नहीं बना पाए। आपकी तीसरी गलती, तीसरी गलती अक्सर आप लोग जो करते हैं वो ये करते हैं कि आप टॉस का वेट करते हैं। अब देखिए आपने टॉस से पहले अगर मैच को लेकर थोड़ा प्रिपरेशन के बारे में इंफॉर्मेशन है तो तो ठीक आप टीम बना सकते हैं, लेकिन आपने ये नहीं समझा कि आज मैच किन दो टीमों के बीच आपने टॉस के बाद अच्छा इन दो टीमों का मैच चल रहा है, इस वेन्यू में खेला जाएगा, चलो टीम बनाते हैं मेरे इंफॉर्मेशन या फिर जो मेरे cricket नॉलेज है बेस पे। लेकिन दोस्तों सिर्फ अगर आप उसके बेस पे टॉस के बाद टीम बनाएंगे तो आप ऐसा मत कीजिए, ऐसा करने से आप कभी फैंटेसी में प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। हमेशा उसी मैच में इन्वेस्टमेंट करना जिस मैच के आपके पास एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो या जिस मैच के आपके पास एक प्रॉपर नॉलेज हो। कैसे आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। अभी दोस्तों मैंने आपको आपकी गलती बता दी, अब बारी है कि आप कैसे इसमें सुधार कर सकते हो और आपकी गलती क्यों थी। अब दोस्तों देखिए मैं आपको इसकी रियलिटी के बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहले जो आपने मेरे को सवाल का आंसर किया गेम ऑफ स्किल है, this game involve the game of skill. लेकिन दोस्तों आपको दूसरी चीज जो पता होना चाहिए कि इसमें आपको एक फाइनेंशियल रिस्क है और ये एडिक्टिव है, यानी कि जब भी आप फैंटेसी cricket खेलना चाहेंगे तो तीन बातों का ध्यान रखिए। पहली एक गेम ऑफ स्किल है, दूसरा इसमें आपको फाइनेंशियल लॉस हो सकता है और तीसरा आपको इसकी लत लग सकती है। अगर दोस्तों आपके माइंड में ये चीजें क्लियर है कि आपको जब फैंटेसी खेलते तो लॉस भी होगा और दोस्तों इसकी लत भी लग सकती है, तो कहीं जाके आप अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है इसमें रिस्क होगा तो आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने से बचेंगे, यानी आप उतना इन्वेस्टमेंट करेंगे जितना आप हारने के बाद अफोर्ड कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर दोस्तों आपको कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा आपको पता है कि भाई इस गेम की मुझे लत लग सकती है, जो आप सिर्फ दोस्तों सिलेक्टेड मैचेस को खेलेंगे, आपको अपने ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि भाई ये एडिक्टिव है, तो अपने ऊपर कंट्रोल कैसे करोगे? आप सिर्फ उन्हीं मैच में इन्वेस्ट करोगे जिन मैच में आपको पता है कि आप अच्छा कर सकते हो। अब दोस्तों गेम ऑफ स्किल क्या है, देखिए मैंने आपको बता दिया लॉस क्या है, एडिक्टिव क्या है, लेकिन मेन मुद्दा था जो वर्ड है वो गेम ऑफ स्किल क्या है। दोस्तों गेम ऑफ स्किल जो है ये तीन चीजों से बना है, पहला होता है स्टैटिस्टिक्स, दूसरा है डाटा साइंस और तीसरा है इकोनॉमिक्स। अब दोस्तों देखिए आप फैंटेसी जब खेलते हैं और आपको आज तक जो ये लॉस देखने को मिला है, जितना भी लॉस आपने खाया है वो लॉस इसलिए आपको हुआ क्योंकि आपको इकोनॉमिक्स के बारे में पता था, आपको स्टैटिस्टिक्स के बारे में पता था, लेकिन डाटा साइंस को आपको कोई नॉलेज ही नहीं है क्योंकि आज तक किसी भी बंदे ने आपको डाटा साइंस के बारे में नहीं बताया। अब दोस्तों अगर मैं आपको स्टैटिस्टिक्स के बारे में पूछूं तो आप कहोगे भाई वेरियस इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टैट्स हो सकते हैं, जैसे कि पिच और खिलाड़ियों के बारे में। अब दोस्तों मैं अगर इकोनॉमिक्स के बारे में आपको पूछूं तो आप मेरे को कहोगे भाई इकोनॉमिक्स हो सकता है कि मुझे when, how, where और वाई इन्वेस्ट करना है, यानी कि मुझे कब, कैसे, कहां और क्यों इन्वेस्ट करना है। अब दोस्तों आपको पता है कि आपने किन मैच में कहां कैसे क्या कुछ इन्वेस्ट करना है, लेकिन मेन जो चीज है जहां आपको डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है डाटा साइंस। दोस्तों ये वर्ड को आप नोट कर लीजिए, आज तक किसी भी फैंटेसी यूट्यूब चैनल ने आपको इसके बारे में नहीं बताया और दोस्तों यही एक रीजन है कि आपने आज तक प्रॉफिट भी नहीं कमाया। डाटा साइंस क्या है? डाटा साइंस कॉम्बिनेशन है और मान लीजिए आपने जो स्टैट कलेक्ट किया उनका कॉम्बिनेशन, उनको एनालिसिस करना, उनको एनालिसिस करने के बाद जो इंफॉर्मेशन आपके पास निकलेगा आपको उसके बेस पे टीम बनाना, ना कि स्टैट्स के बेस पे। इससे दोस्तों क्या फायदा और नुकसान आपको होगा इसके बारे में वीडियो में आगे चल के मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा। अब दोस्तों देखिए, मैंने आपको बताया भाई स्टैटिस्टिक्स, डाटा साइंस और इकोनॉमिक्स। अब दोस्तों आपको समझ नहीं आया होगा कि ये तीनों है क्या चीज। मैं आपको थोड़ा और ज्यादा इलेबोरेट करूंगा, थोड़ी और डिटेल में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। पहली बात होती है स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स का मतलब क्या होता है? इससे आपको यह पता चलता है कि आज मुकाबला जिस मैदान में खेला जाएगा वहां पे जो पिच है वो पिच कैसा बिहेव करेगा। पिच दो तरह से बिहेव कर सकता है, एक तो एक दोस्तों बॉलिंग फ्रेंडली, कभी कभार जो विकेट है वो न्यूट्रल होता है। इससे आपको पता चलता है कि आज आपने जो एक कॉम्बिनेशन बनाना है ग्यारह खिलाड़ियों का, तो अपनी टीम में ज्यादा बल्लेबाजों को शामिल करना है, गेंदबाजों को शामिल करना है या फिर ऑलराउंडर खिलाड़ियों को शामिल करना है। अब दोस्तों एग्जाम्पल के लिए मैंने मांगना कोई एक्स मैदान में मैच खेला जा रहा था, वो एक्स मैदान में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का एवरेज स्कोर 176 है और गेंदबाजी में यानी दूसरी पारी में बल्लेबाजी करना 171, तो हम कह सकते हैं कि ये विकेट में बल्लेबाजों को सपोर्ट मिलेगा। अब दोस्तों क्या होता है, आप ये चीज सिर्फ इतना देखते हैं कि आज बल्लेबाजों को सपोर्ट मिलेगा, डाटा साइंस को इग्नोर करते हैं। अब डाटा साइंस क्या है दोस्तों, मान लीजिए ये मुकाबला कोई एक्स या इसको नाम दीजिए y, y मैदान में खेला गया। अब मुकाबला दो ए और बी या एक्स वाई टीम के बीच खेला जाएगा। जब मुकाबला आपने ये देखना है, पिच तो ठीक है लेकिन मुकाबला जिन दो टीमों के बीच खेला जाएगा, अगर दोस्तों पिच बैटिंग फ्रेंडली है लेकिन जिन दो टीमों के बीच मुकाबला खेला जा रहा है उनकी गेंदबाजी मजबूत पक्ष है, दोनों टीमों का बल्लेबाजी कमजोर है, तो क्या दोस्तों ये स्टैट्स आपके काम करेंगे? नहीं करेंगे। और यही गलती आप अक्सर करते हैं, क्योंकि आपको वीडियो में बता दिया भाई आज बैटिंग विकेट होगा तो आप बल्लेबाजों की भरमार करेंगे टीम में। जब बल्लेबाजों को टीम में शामिल करेंगे लेकिन मैच के बाद आपको पता चलता है कि गेंदबाजों ने विकेट चटका लिया, तो दोस्तों आप सोचते हैं कि इंफॉर्मेशन गलत शेयर किया गया, लेकिन दोस्तों इंफॉर्मेशन गलत नहीं, जो आपको चीज ना शेयर की गई वो थी डाटा साइंस। अगर आपको ये चीज पता होता कि मुकाबला जिन दो टीमों के बीच खेला जाएगा उनकी बल्लेबाजी कमजोर है, बल्लेबाजी के कंपैरिजन में गेंदबाजी मजबूत है, जैसे कि ये देखिए ये टीम का औसत स्कोर एक है और इनके अगेंस्ट एक है, जबकि दोस्तों रन यहाँ ज्यादा बन रहे हैं। इसका मतलब ये है कहीं ना कहीं ये टीम की बल्लेबाजी थोड़ा सा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं कर पा रही, तो शायद ही वो टीम होगा जो यहाँ अच्छा स्कोर कर पाएगी। तो आपने डाटा साइंस का इस्तेमाल किया और डाटा साइंस का जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बन जाएगा और आप मैच के बाद ये नहीं चिल्लाएंगे कि भाई आप लोगों ने बताया था जो पिच था वो बैटिंग फ्रेंडली है, तो दोस्तों गेंदबाजों के पक्ष में निकला। तो ये एक बड़ी बात है जो आप गलती करते हैं, इसलिए डाटा साइंस एक ऐसा वर्ड है जिसको हमने फर्स्ट टाइम ये इंडस्ट्री में लेके आए हैं। और दोस्तों आप देखिए आज तक यूट्यूब हिस्ट्री में किसी ने भी डाटा साइंस के बारे में बात नहीं की, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूं आप आज का ये डेट नोट कर लीजिए, जब आज के बाद आप दूसरे चैनल पे वीडियो देखेंगे तो वहां आपको ये वर्ड मेंशन किया जा सकता है। तीसरी चीज थी इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में दोस्तों आता है कि आपको उन एप्लीकेशन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जहां आपको लो एंट्री फीस मिले। लेकिन दोस्तों सिर्फ मकसद इतना सा नहीं है कि लो एंट्री फीस मिली और आप गए जाके इन्वेस्टमेंट कर दिया। आपको लो एंट्री फीस के साथ ये चेक करना है कि जो भी एप्लीकेशन में आप खेल रहे हैं आपको वहां सर्विस कैसा मिलता है, वहां विड्रॉल कैसा है, वहां दोस्तों वो जो एप्लीकेशन है उसकी मार्केट में वैल्यू क्या है। मान लीजिए लो एंट्री फीस के चलते आपने कोई ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली जिसका कोई भविष्य नहीं है और वो एप्लीकेशन में जाके अपना इन्वेस्टमेंट कर दिया, अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करा लिए, तो दोस्तों रिस्क बढ़ जाएगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स जो है उनकी इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है। आप नियर फ्यूचर में जाके अपना विड्रॉल करेंगे तो आपका विड्रॉल भी फंस सकता है। और आपके साथ दोस्तों आप ये फैंटेसी खेलते हैं ना, तो कभी ना कभी ऐसा हुआ जरूर होगा कि आपने लो एंट्री फीस के चलते किसी एप्लीकेशन पे साइन अप कर लिया, और जब आपने साइन अप कर लिया तो आप खेल रहे हैं तो उनका या तो सर्विस अच्छा नहीं है या फिर वहां पे दोस्तों अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया तो जब अपना पैसा विड्रॉल करेंगे तो वहां दिक्कत आएगी। तो इकोनॉमिक्स दोस्तों ये एक बड़ी चीज है जो आपको ध्यान रखना है। चीज how much you can afford to lose, यानी कि अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि फैंटेसी वो तीन चीज से बना, गेम ऑफ स्किल और एक फाइनेंशियल रिस्क। अब आपको जब पता है कि फाइनेंशियल रिस्क इसके अंदर आ सकता है तो आपको ये चीज देखना है कि आप जब भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आपका इन्वेस्टमेंट इतना होना चाहिए, मान लीजिए अगर आप एक परसेंट जीत नहीं सके तो फिर दोस्तों आपको उससे कुछ फर्क ना पड़े। अगर आप ऐसा करते हैं तो फैंटेसी की फील्ड में आपके कामयाब होने के चांस अधिक रहेंगे। इसके बाद कभी भी दोस्तों लालची मत बनिएगा। लालची का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपने किसी तीसरे बंदे को देखा कि भाई ये बंदे ने इतना पैसा यहां से जीत लिया, या दोस्तों मैं भी ऐसा कर सकता हूं, आप लालची बनेंगे। आप क्या करेंगे, आपने लालची बना, आपने किसी से अपना पैसा जो है वो उधार लिया और मान लीजिए आप वो लॉस को अफोर्ड नहीं कर पाए, आप पैसा हार गए, तो आपके ऊपर इतना प्रेशर आ जाएगा कि आप पूरी जिंदगी अपना लॉस कवर करने में निकाल देंगे। हर आदमी का दोस्तों अपना एक पोटेंशियल होता है, कोई दस रुपए इन्वेस्टमेंट कर सकता है, कोई सौ रुपए इन्वेस्टमेंट कर सकता है। तो आपको अपने खुद को देखना है कि आप क्या कर सकते हैं, कि आप दस इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप सौ रुपए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और जितना आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अब दोस्तों मैंने आपको इन तीन चीजों के बारे में बताया, लेकिन जब तक मैं आपको इन तीन चीजों का एग्जाम्पल नहीं दूंगा आपको ये बातें समझ मेरी नहीं आने वाली। अब दोस्तों देखिए, मैंने recently South Africa tour of Sri Lanka 2021 के मैचेस के बारे में बात करूंगा। शुक्रवार 10 सितंबर 2021 को पहला टी ट्वेंटी मुकाबला कोलंबो में खेला गया। अगर दोस्तों मैं कोलंबो के ये मैच की बात करूं तो देखिए, जब पहला मैच खेला गया दिनेश चांडीमल और रिजा हेंड्रिक्स, ये दो ऐसे खिलाड़ी थे जिनको 27 और 46 फीसदी लोगों ने टीम में रखा, लेकिन दोस्तों ये मैच में दिनेश चांडीमल ने सतासी और रीजा हेंड्रिक्स ने 59 पॉइंट दिलाए। यानी कि अगर आपकी टीम में दिनेश चांडीमल थे, आपके कप्तान वाइस कप्तान ने परफॉर्मेंस नहीं किया, उसके बावजूद आपकी टीम ने आपको अच्छा प्रॉफिट कमाया। रीजा हेंड्रिक्स दोस्तों ये आपकी टीम में थे, आपके कप्तान वाइस कप्तान ने अच्छा नहीं किया, आपने अच्छा परफॉर्मेंस किया। अब देखिए कप्तान वाइस कप्तान से दोस्तों यहाँ मेरा क्या मतलब है, इसी खेले के टी ट्वेंटी मैच में जो कॉमन कप्तान वाइस कप्तान थे लोगों के, वो थे क्विनी डिकॉक और वानिंदु हसरंगा। क्विनी डिकॉक को तीस फीसदी लोगों ने अपना कप्तान बनाया, वानिंदु हसरंगा को अट्ठारह फीसदी लोगों ने अपना वाइस कप्तान बनाया। अब दोस्तों मैं आपसे एक।
पीछे रीजन ये है कि क्वीनी डिकॉक सबसे पहली बात ओपन करता है, दूसरी बात जो क्वीनी डिकॉक है ना ये एक अच्छा बल्लेबाज है, तीसरी चीज क्वीनी डिकॉक के पीछे रहेगा। मान लीजिए किसी मैच में बल्ले के साथ अच्छा नहीं कर पाया तो कुछ कैच वगैरह लपक लेगा तो आपको कुछ बोनस पॉइंट मिल जाएंगे, जिसके चलते जो आपका रिस्क है वो काफी कम हो जाता है। अब दोस्तों जब दिनेश चांडीमल ये मैच खेलता है, टीम अनाउंस करता है कि हम दिनेश चांडीमल के साथ ओपन करेंगे, दिनेश चांडीमल विकेट के पीछे भी होगा, तो जब आप क्वीनी डिकॉक को तो सीधा कप्तान बना दे रहे हो तो दिनेश चांडीमल को एटलीस्ट अपनी टीम में तो। अब दोस्तों लोगों ने क्या किया, चांडीमल के प्लेस पे अविष्का फर्नांडो को टीम में रखा, परफॉर्मेंस चांडीमल ने कर दिया। इसी तरह रीजा हेंड्रिक्स है, रेगुलर मेंबर नहीं है, यानी कि कोई सुपरस्टार नहीं है ये खिलाड़ी, एक नॉर्मल खिलाड़ी है, जिसके चलते इनके बारे में लोगों को कम अवेयरनेस था, जबकि क्वीनी डिकॉक एक सुपरस्टार खिलाड़ी है, इनको कम लोगों ने टीम में शामिल किया। अगर दोस्तों मैं इसी टी ट्वेंटी मैच की बात करूं तो जो मेरी टीम में दो खिलाड़ी हो गए, कप्तान वाइस कप्तान मैंने डिफरेंट किया, वानिंदु हसरंगा को अपना कप्तान और तबरेज को अपना वाइस कप्तान बनाया। ये मैंने सब कुछ किया डाटा साइंस की मदद से। अब देखिए दूसरे टी ट्वेंटी मैच में क्या हुआ, लोग सिर्फ चलते हैं स्टैट्स के चलते। दूसरे टी ट्वेंटी मैच जो संडे 12 सितंबर 2021 कोलंबो में ही खेला गया, दिनेश चांडीमल सिर्फ 17 पॉइंट दे रहे हैं, लेकिन इनके द्वारा किए गए पहले मैच की परफॉर्मेंस के चलते 69% लोग टीम में शामिल करते हैं। रीजा हेंड्रिक्स पहले मैच में 46 से लेकिन पॉइंट 59 दिया, स्टैट्स को देखा दूसरे मैच में सिर्फ 24 पॉइंट दिए, इकहत्तर फीसदी लोगों ने टीम में शामिल किया। अब दोस्तों यहाँ देखिए तबरेज को पहले टी ट्वेंटी मैच में मैंने वाइस कप्तान बनाया, तबरेज ने सिर्फ मुझे 27 पॉइंट दिलाए, लेकिन दूसरे मैच में अगर हम तबरेज की बात करें, तबरेज ने 103 पॉइंट आपको दिलाए, यानी कि यहां देखिए हमने वानिंदु हसरंगा को अपना कप्तान बनाया 14, तबरेज को 7 फीसदी लोगों ने। अब क्या हुआ, हमने डाटा साइंस का इस्तेमाल किया, तबरेज को वीसी बनाया। चलिए तबरेज यहां परफॉर्मेंस नहीं कर पाया, लेकिन कहीं ना कहीं इसी डाटा साइंस के चलते अगर आपने दूसरे टी ट्वेंटी मैच में तबरेज पे भरोसा किया, तबरेज ने आपको 103 पॉइंट दिलाए। अब दोस्तों देखिए लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मैच में मैंने तो इन्वेस्टमेंट नहीं किया, लेकिन कॉमन वाइस कप्तान कौन था, क्वीनी डिकॉक, क्योंकि सुपरस्टार है, लोगों का भरोसा है। पहले में 30 था, दूसरे में 25, क्योंकि पहले में उतना परफॉर्मेंस निकला। वानिंदु हसरंगा को 18, दूसरे में 19 फीसदी लोगों ने वाइस कप्तान बना दिया, क्योंकि वानिंदु हसरंगा की परफॉर्मेंस अच्छी थी। अब दोस्तों देखिए हमने क्या किया, ये मैच तो खेला नहीं, लेकिन इसी मैच में 16 फीसदी लोगों ने वानिंदु हसरंगा को अपना कप्तान और तबरेज को सिर्फ 4, देखिए तबरेज को 7 से सीधा 4% लोगों ने वाइस कप्तान बनाया, लेकिन तबरेज ने परफॉर्मेंस किया। तो दोस्तों डाटा साइंस का मतलब ये है कि आपको यस या नो, यानी कि आपको क्या डाटा साइंस, क्या आप साइंस में बिलीव करते हैं? अगर आप साइंस में बिलीव करते हैं तो यस कीजिए, अगर आप साइंस में बिलीव नहीं करते तो नो कीजिए। अगर दोस्तों आप साइंस के साथ जाएंगे तो हमें आपके जो मैच को इंक्रीज हो जाएंगे। और डाटा साइंस कैसे काम करता है ये मैं आपको आने वाले अपने अगले वीडियो में और भी ज्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन अब आपको पता चल चुका है कि आप कहां गलती करते हैं। आप क्या करते हैं, आप देखते हैं कि दूसरे ने क्या किया, अच्छा दूसरे ने रीजा हेंड्रिक्स को टीम में शामिल नहीं किया, मैं भी नहीं करूंगा, दूसरे ने दिनेश चांडीमल को टीम में नहीं रखा, मैं भी टीम में नहीं रखूंगा। जब सब दोस्तों इन लोगों को टीम में शामिल करते हैं, आप इनको टीम में रखोगे तो भाई आपकी भी टीम में और दूसरे की भी टीम में, जब ये सबकी टीम है, अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस कर भी लेंगे तो क्या मैच को जीत जाएंगे? नहीं जीत पाएंगे। और दोस्तों यही आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है और सबसे बड़ी गलती है जो आज तक किसी ने आपको एक्सप्लेन नहीं किया, मैंने एक्सप्लेन आपको कर दिया। तो इन बातों का नियर फ्यूचर में ध्यान रखिए कि आप हमेशा ये मत सोचिए कि दूसरे ने क्या किया, आप ये देखिए कि आपके पास जो साइंस अवेलेबल है उसके चलते आपको इनको टीम में शामिल करना है या नहीं, यस या नो। अगर आप यस करते हो तो आपको जरूर इनके बेनिफिट नियर फ्यूचर में देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों वो तो सिर्फ बात थी किसकी, वो बात थी खिलाड़ियों के बारे में। अब मैं आपको डाटा साइंस का एक दूसरा एग्जाम्पल दूंगा। दूसरा एग्जाम्पल मेरे पास ये है कि ऋतुराज गायकवाड़ जो चेन्नई के खिलाड़ी है, इनको ट्रेंट बोल्ट ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सिर्फ आने दिया, नौ गेंद इनको डाली और दो बार इनका विकेट चटका लिया। यानी कि दोस्तों क्या होगा, ये हो गया स्टैट, यानी कि कोई भी वीडियो अगर आप देखते हैं तो आपको ये स्टैट जरूर दिया जाएगा कि भाई ऋतुराज गायकवाड़ ट्रेंट बोल्ट के सामने स्ट्रगल करता है। अब दोस्तों क्या होगा, आपको ये बता दें, आप इस मैच में ऋतुराज को टीम से बाहर कर देंगे। हो सकता है ऋतुराज ने इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, लेकिन किया सिर्फ ऋतुराज गायकवाड़ की यही गलती कि वो ट्रेंट बोल्ट के सामने स्ट्रगल करते हैं, इसी के चलते आपने उनको टीम में नहीं रखा। अब दोस्तों देखिए, इसके पीछे आपको लॉजिक समझने का जरूरत है, आपको डाटा साइंस समझने की जरूरत है। यह है ऋतुराज गायकवाड़ जो आईपीएल में 2019 से दोस्तों मैं बात कर रहा हूं, 2019 के बाद लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज, ट्रेंट बोल्ट क्या लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज। अब दोस्तों ट्रेंट बोल्ट ने तो इनको टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सिर्फ दो बार आउट किया, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 28 गेंद में इन्होंने 16 रन किए और चार बार आउट हुए। यानी कि दोस्तों अगर आप नौ गेंदे ट्रेंट बोल्ट की, दो विकेट ट्रेंट बोल्ट की निकाल देंगे, इसके बाद भी लेफ्ट हैंड के गेंदबाज ने इनको दो बार एक्स्ट्रा आउट किया। यानी कि सिर्फ ये चीज नहीं कि ट्रेंट बोल्ट गेंदबाजी करेगा तो रितु परफॉर्मेंस नहीं करेगा। दोस्तों रितु को आपको देखना है जब भी टीम में शामिल कर रहे हो, क्या अपोनेंट टीम में कोई लेफ्ट हैंड गेंदबाज मौजूद है जो मीडियम पेस गेंदबाजी करे, जिसके पास स्किल है, जिसका टीम अच्छा इस्तेमाल करती हो, अगर है तो इनको दिक्कत होगी। तो ये डाटा साइंस है, आपने इनको टीम में नहीं रखना। अगर अपोनेंट टीम में कोई भी लेफ्ट हैंड का गेंदबाज मौजूद नहीं है जो मीडियम पेस गेंदबाजी करता है, आप ऋतुराज को टीम में रखें और आप वो टीम को कप्तान वाइस कप्तान भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ आ रहा है ना कि आपने किस मैच में कब ऋतुराज को टीम में रखना है, कौन सी कंडीशन में ऋतुराज परफॉर्मेंस करेंगे, कैसे ग्रैंड लीग में आपने इनको कप्तान या वाइस कप्तान बनाना है। ये सारी चीज दोस्तों डाटा साइंस में डिपेंड करती है, जो मैं आज आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। और साथ में दोस्तों आप सबको एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर भाई आपको आज का हमारी ये वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे हमें मिलेगा मोटिवेशन और मैं ऐसे शानदार वीडियो आपके नियर फ्यूचर में लेके आऊंगा। अब दोस्तों मुझे पता है अब भी कुछ मेरे ऐसे भाई होंगे जो बातों पे विश्वास नहीं करेंगे, नहीं मानेंगे डाटा साइंस क्या है, साइंस क्या है, हम साइंस पे विश्वास नहीं करते। दोस्तों सिंपल सी बात है, अपने इंडिया में जब वैक्सीन प्रोग्राम लॉन्च हुआ था, ये हुआ था जनवरी में। जनवरी में लोगों को कहा गया भाई आप ये वैक्सीन लगवाइए, लेकिन कोई भी जाके वैक्सीन नहीं लगा रहा था। सरकार घर में घुस घुस के घर से लोगों को लाके वैक्सीन लगा रही। लेकिन जब दूसरी लहर आई कोविड की तो सबको वैक्सीन ये सब जा रहे कोविड सेंटर, भाई मुझे भी वैक्सीन लगा दो, मुझे भी वैक्सीन लगा दो। सेम चीज दोस्तों फैंटेसी के अंदर है कि क्या हो रहा है अभी आपको डाटा साइंस का नहीं पता, जब आपको डाटा साइंस का पता चलेगा तब तक काफी देर हो चुकी होगी। अब दोस्तों देखिए दो वैक्सीन है, कोवैक्सीन, कोविशील्ड। मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूं होता क्या है। देखिए ये दोनों वैक्सीन हमारे साइंटिस्ट ने बनाई है। इन वैक्सीन को लगाने के बाद क्या किसी भी साइंटिस्ट ने आपको ये कहा है कि भाई ये वैक्सीन लगवा लो हंड्रेड परसेंट आपको कोरोना नहीं होगा? उनका कहना है वैक्सीन लगाने से आपके सुरक्षित होने के जो चांस है वो इंक्रीज हो जाएंगे, कोरोना का जो फैलाव है वो कम हो जाएगा, यानी कि आप वैक्सीन लगाने के बाद सुरक्षित हो सकते हैं। इसी तरह दोस्तों साइंस में क्या होगा, जब डाटा साइंस का इस्तेमाल करेंगे, मैंने तबरेज का आपको एग्जांपल दिया, दस मैच में कोई ना कोई एक मैच ऐसा आ जाएगा कि जब डाटा साइंस काम नहीं करेगा, लेकिन दोस्तों आठ से नौ मैच ऐसे होंगे जब आपका डाटा साइंस काम करेगा। सेम चीज तो वैक्सीन के साथ है, आप जाएं आप वैक्सीन लगा लीजिए। कोवैक्सीन को बताया गया कि फेज थ्री ट्रायल में अठहत्तर से सौ फीसदी कारगर पाई गई। कोविशील्ड की दोस्तों बात करें तो कोविशील्ड सत्तर से नब्बे फीसदी कारगर साबित हुई, लेकिन कहीं भी सौ फीसदी चीजें नहीं आ सकती। तो इसलिए दोस्तों मैं कह रहा हूं थोड़ा भरोसा रखें, थोड़ा वेट करें, चीजों को समझें। जितना आप चीजों को जितना जल्दी समझ पाएंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। अब दोस्तों बात बड़ी सिंपल सी है, हो सकता है कि आपको जो ये मेरी सारी बातें बेकार लगे, आप कहोगे भाई ये क्या फालतू की बातें कर रहे हैं। मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल दूंगा। जब दोस्तों हम छोटे बच्चे थे या आप छोटे थे तो हर किसी के मम्मी पापा या माता पिता क्या बोलते हैं, कहते हैं बेटा पढ़ लो, नियर फ्यूचर में जाके आपके काम आएगा। लेकिन दोस्तों जो कुछ एक ऐसे लोग होते हैं उस टाइम पे पढ़ते हैं तो वो कहते हैं यार मेरे माँ बाप ने मेरे को सपोर्ट किया, वो बोलते थे आप पढ़ो, हम पढ़े, आज हम सक्सेसफुल है। दूसरी बड़ी चीज, जो लोग दोस्तों नहीं पढ़ पाते आप जरूर ध्यान देंगे, कहीं ना कहीं जैसे जैसे वो आगे हायर स्टेज में जाएंगे अपनी लाइफ में, वो सोचेंगे काश मैंने अपनी मम्मी पापा की बात मानी होती, मैंने वो टाइम पे पढ़ाई की होती तो आज ये पढ़ाई मेरे काम आ रही होती। इसलिए दोस्तों टाइम किसी का वेट नहीं करेगा, जितना जल्दी आप चीजों को अडेप्ट करेंगे, जितना जल्दी चीजों को सीखेंगे, उतना ज्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि दोस्तों अक्सर होता क्या है, जब भी आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको सिक्स से लेकर टेंथ स्टैंडर्ड तक के सभी जिस तरह के चीजें सिखाई जाती है वो सभी के जवाब आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी देने पड़ते हैं। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप दोस्तों इसी टाइम पीरियड में अगर अपना पढ़ाई करते तो आज आपको सक्सेस मिलने का जो चांस है वो अधिक होता। दूसरी चीज दोस्तों, फैंटेसी में पहले क्या होता था, ध्यान दीजिए, फैंटेसी में पहले क्या होता था, पहले होता था आपको अपनी टीम सबमिट करनी है। टीम कब सबमिट करनी है, टॉस से पहले। टॉस से पहले टीम सबमिट करते थे तो क्या होता था, चांस होता था कि आपकी टीम के कुछ खिलाड़ी ना खेले, यानी कि आपकी टीम के कुछ खिलाड़ियों ने हिस्सा नहीं लिया, आपकी टीम के कुछ खिलाड़ी मुकाबला नहीं खेले। अब इससे क्या होगा, आपने अपना टीम सबमिट कर दिया, लेकिन जैसे मैच स्टार्ट होगा आपको पता चला कि आपके अपोनेंट टीम में सभी खिलाड़ी खेल रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ आपका पोपट हो जाता था, यानी कि आपका जो अपोनेंट था वो टाइम पे क्या करता था, उसको दोस्तों ये चीजें पता चल जाती थी कि आज कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा, वो अपनी टीम से उन खिलाड़ियों को बाहर करता जो ये मुकाबला नहीं खेलेंगे। लेकिन आप इंफॉर्मेशन की गैर मौजूदगी में आपके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होता था, जिसके चलते आप गलत खिलाड़ियों का चुनाव करते और आपका पोपट कट जाता था। अब दोस्तों आज के टाइम में क्या हुआ, अब टॉस के बाद यानी कि एक रूल चेंज हुआ, यानी कि आपको पता तो चल जाएगा कि कौन ग्यारह खिलाड़ी खेलेंगे, लेकिन आप एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे ये मुद्दा है। जो लोग दोस्तों पहले ये पता लगाते थे कि आज कौन खेलेगा नहीं खेलेगा और आपको हरा देते थे, वो लोग दोस्तों एक नई एडवांस लेवल पे गए जिसको हम कहते हैं डाटा साइंस। और आप अब क्या है, आप सिर्फ इसी लेवल पे हो कि अब आपको सिर्फ इतना पता है कि आज ये ग्यारह खिलाड़ी खेल रहे हैं, इन ग्यारह खिलाड़ियों में मुझे अपना एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बनाना है। लेकिन जो खिलाड़ियों को पहले ये पता होता था कि आज के मैच में कौन कौन खेलने वाला है, वो लोग एक नेक्स्ट लेवल पे चले गए जिसको हम कहते हैं डाटा साइंस। तो दोस्तों आपको डिसाइड करना है कि आप एक नेक्स्ट हायर लेवल पे जाना चाहते हैं या फिर आप यहीं फंसे रहना चाहेंगे। अब दोस्तों हम बात करेंगे फैंटेसी cricket खेलने के पांच बड़े डिसएडवांटेज के बारे में। अब दोस्तों देखिए, जब भी आप फैंटेसी cricket खेलते हैं तो क्या हो सकता है, फैंटेसी cricket आप खेलेंगे तो आपको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि आपके दिमाग पे लोड आएगा। लोड क्यों आएगा? समझ ही नहीं पा रहे कि फैंटेसी cricket है क्या चीज, क्योंकि मैंने जैसा कि आपको बताया फैंटेसी cricket के अंदर पहली बात एक तो स्किल होगी आपकी, दूसरी चीज फैंटेसी के अंदर क्या होता है, फाइनेंशियल रिस्क का, यानी कि आपको फाइनेंशियल यानी कि पैसों की हानि हो सकती है और प्लस में इसकी लत लग सकती है। तो दोस्तों मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम आपको क्यों होगी, क्योंकि आपको इसमें पैसों का लॉस होगा। आपने नहीं समझा कि इसके अंदर पैसों का लॉस हो सकता है, इसके चलते मेंटल प्रॉब्लम होगी। आप दोस्तों परिवार में लोगों से बात नहीं कर पाएंगे, आप दोस्तों लोगों को टाइम नहीं देंगे, आप बड़ा मतलब अजीब सा महसूस करेंगे, आपको कुछ समझ नहीं आएगा क्या करना है क्या नहीं करना, सारा दिन आप ये सोचेंगे कैसे मैं अपना पैसा रिकवर कर लूं। इसलिए दोस्तों ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अगर आप फैंटेसी खेलते हैं तो जो होगा बिना नॉलेज के खेलते हैं, जो लोग नॉलेज के खेलेंगे, नॉलेज में वही चीज आ गया, आपका स्किल आ गया, आ गया, एडिक्शन आ गया, ये तीन चीज आपको पता थी, डाटा साइंस आपको पता था, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपको ये सारी चीजें नहीं पता तो फिर दोस्तों आपको ये दिक्कत आएगी। यहां से क्या होगा दोस्तों, आपको टेंशन रहेगा, वरी रहेगा, स्ट्रेस रहेगा, सर में दर्द होगा, तो ये बहुत सारी चीजें जिनका आपको सामना करना पड़ेगा। अब दोस्तों दूसरी चीजों की बात करें, आप यहाँ अपना पैसा हार जाएंगे, बिना नॉलेज के खेले, बिना डाटा साइंस के खेले पैसा हार गए, तो दोस्तों ये दूसरी बड़ी चीज है। तीसरी बड़ी चीज क्या होती है, फैंटेसी cricket ने जो एक बदलाव लेके आया, कहा जाता था कि great team win championship not great players. अब दोस्तों ये बात थी, कहते थे कि एक अच्छी टीम चैंपियनशिप को जीतती है, अच्छे खिलाड़ी कभी भी एक टीम को चैंपियनशिप वो नहीं करा सकते, यानी कि कोई भी एक गेम वो एक टीम वर्क है। लेकिन फैंटेसी ने क्या किया, फैंटेसी ने बताया कि भाई इसके अंदर जो इंडिविजुअल का परफॉर्मेंस है वो मैटर करता है। यानी कि दोस्तों आप आरसीबी की टीम को देखिए, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं दो हज़ार बीस तक, साल दो हज़ार बीस तक आरसीबी की टीम में एबी भी है, विराट भी है, दोनों बड़े महान खिलाड़ी हैं, लेकिन आरसीबी का टीम आज तक वो नहीं कर पाया। इसके पीछे रीजन क्या है कि इनकी टीम के पास एक अच्छी टीम मौजूद नहीं थी। अब दोस्तों आप सब लोग जानते हैं, अगर आप आरसीबी के फैन है तो आपको पता है कभी आरसीबी की टीम में बल्लेबाजों को लेकर दिक्कत थी, कभी गेंदबाजों को लेकर, लेकिन साल दो हज़ार इक्कीस में इन दोनों के अलावा टीम के पास ग्लेन मैक्सवेल के रूप में एक अच्छा बल्लेबाज है, ओपन करते हैं दोस्तों देवदत्त पडिक्कल जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। यानी टीम के पास अब सिर्फ दो बल्लेबाज नहीं है, टीम के पास अब सिर्फ चार, यानी कि पूरे चार बल्लेबाज है। गेंदबाज में बात करें मोहम्मद सिराज निकल के आए, पहले युजवेंद्र चहल एकमात्र गेंदबाज थे, इसी तरह हर्षल पटेल निकल के आए। और देखिए अगर आरसीबी का टीम आने वाले समय में आईपीएल को जीतेगा तो आप ये चीज पाएंगे कि जो टीम है उसने मैच को जीता है क्योंकि उनके पास एक अच्छी टीम थी। तो।
कभी कभार क्या होता है कि आपकी फैंटेसी टीम के अंदर एक खिलाड़ी मौजूद है, उसने एक बेहतर कसे हुए गेंदबाजी का टीम को मैच जिताया, लेकिन उसको विकेट नहीं मिला। अब दोस्तों अगर उसको विकेट नहीं मिला तो आप सोचते हैं यार क्या फालतू खिलाड़ी मैंने टीम में शामिल किया, लेकिन मेन मुद्दा यह है कि उसी के चलते टीम ने मैच को जीता है। अब दोस्तों मैं बात करता हूं आपके लिए अगली बात की। अब देखिए फैंटेसी में क्या होता है, आप तभी अपना मैच देखना पसंद करते हैं जब आपकी टीम के अंदर क्या होता है, आपकी जो एक टीम है वो टीम में आपका एक पर्टिकुलर खिलाड़ी खेल रहा है। मान लीजिए किसी मैच के अंदर रोहित शर्मा बल्लेबाजी करें, धवन जल्दी आउट हो जाएंगे, तो आप मैच को कंटिन्यू करेंगे, आप मैच देखेंगे। लेकिन अगर रोहित शर्मा जल्दी आउट हो गए और शिखर धवन बल्लेबाजी कर रहा है, आपकी टीम में धवन नहीं रोहित था, तो फिर दोस्तों आप मैच को नहीं देखेंगे। यानी जो एक मैच का स्पीड था कहीं ना कहीं दोस्तों वो चीजें गायब हुई। सेम कोहली के साथ है, जब तक दोस्तों मान लीजिए आपने धवन रोहित को टीम में नहीं रखा और कोहली बल्लेबाजी को नहीं आए, तो आप मैच में इतना इंटरेस्ट नहीं लेंगे। लेकिन जैसे आपका कोई भी खिलाड़ी खेलेगा आप इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देंगे। सबसे बड़ी चीज दोस्तों लास्ट में मैं कहना चाहूंगा कि जो ये गेम है ये एडिक्टिव है और ये आप डाइवर्ट कर सकता है आपके गोल से। एडिक्टिव क्या है दोस्तों, आप सारा दिन फोन देखते रहेंगे। मान लीजिए आपको पढ़ाई करना, आपको ऑफिस में काम करना है, लेकिन आपका वहां ध्यान नहीं लगेगा क्योंकि आपने एक जगह पैसा इन्वेस्टमेंट किया, आप बार बार अपना फोन देखेंगे क्या पॉइंट चल रहा है, क्या स्कोर कार्ड चल रहा है, जिसके चलते आप अपने गोल से भटक जाएंगे। तो दोस्तों कुछ बड़ी बात है जिनका आप ध्यान जरूर रखें। अब हम बात करते हैं लास्ट में फैंटेसी खेलने के पांच बड़े फायदे के बारे में। फायदा क्या है दोस्तों, देखिए अगर आप एक प्रॉपर नॉलेज के साथ खेलेंगे हमेशा आपका चांस बना रहेगा कि आप एक अच्छा पैसा यहां से कमा सकते हैं। अगर दोस्तों आपने डाटा साइंस का इस्तेमाल करते हुए मेगा कॉन्टेस्ट को जीता तो आप अपने ड्रीम यहाँ पूरे कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मली खेलते तो आपको तो थोड़ा सा फाइनेंशियल सपोर्ट मिल जाएगा। दूसरी बड़ी बात, आपको दोस्तों खेल के बारे में सीखने को मिलता है। फैंटेसी खेलते हैं ना तो आपको डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स को ध्यान में रख के टीम बनाना पड़ता है, जिसके चलते आपको गेम की समझ बनती है। तीसरी चीज दोस्तों, बीट योर अपोनेंट। होता है क्या, अगर आपके स्कूल में, आपके गांव में, या फिर दोस्तों आप बात कर लीजिए आपके कलीग होंगे, क्या होता है वो अपने आप को दोस्तों ऐसे दिखाते हैं कि भाई वो सुपीरियर है, वो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आप उनको फैंटेसी के माध्यम से दिखा सकते हैं कि आप एक अच्छे खिलाड़ी, आप उनको हरा सकते हैं। और दोस्तों आपकी मदद करेगा, आपके जो डिसीजन आप लेते हैं उसकी एबिलिटी को इंक्रीज करेगा। मान लीजिए आपको भरोसा है खुद पे, आप कहेंगे नहीं यार ये खिलाड़ी मेरा अच्छा करेगा, मैं अपना टीम बनाऊंगा। आप टीम बनाइए, अच्छा परफॉर्मेंस किया, वेल एंड गुड है, नहीं किया तो आप दोस्तों खुद को ज्यादा ब्लेम नहीं करेंगे, आप कहेंगे मैंने इसको अच्छे के लिए किया लेकिन अच्छा नहीं कर पाया, हो सकता है अगले मैच में परफॉर्मेंस करे। यानी कि आपको जो डिसीजन पहले क्या होता था, आप सिर्फ cricket का मैच देखते थे, आपको कोई पैसा नहीं मिलता था, लेकिन आप cricket का मैच देखते देखते पैसे भी कमा सकते हैं। वो जो सबसे अच्छी दोस्तों मैंने यहाँ पे इंक्लूड की है, आप अपना करियर बना सकते हैं एज अ डॉक्टर। अब दोस्तों आप कहोगे भाई एज अ डॉक्टर मैं अपना करियर इसमें कैसे बना सकता हूं, तो दोस्तों मैं आपको कहना चाहूंगा आप साइको साइकेट्रिस्ट बन सकते हैं, जो कि ट्रीटमेंट करेगा मेंटल, इमोशनल और बिहेवियर प्रॉब्लम का। क्योंकि जब फैंटेसी खेलोगे बिना नॉलेज के खेलोगे, सीधी सी बात दोस्तों आपके दिमाग पे असर डलेगा, दिमाग पे असर डलेगा तो आपको कहीं ना कहीं एक साइक की दोस्तों जरूरत पड़ेगी, आप उसके पास जाएंगे तो आप यहाँ अपना करियर बना सकते हैं। क्योंकि जितना फैंटेसी दोस्तों आगे जाएगा उतने फैंटेसी खेलने वाले लोग आएंगे, जितने खेलेंगे, जितने बिना नॉलेज के खेलेंगे उनको ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ेगा। अगर दोस्तों आप एक ऐसे डॉक्टर हैं जो लोगों को मेंटल, इमोशनल, बिहेवियर प्रॉब्लम से बचा सकते हैं।
अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ चीजें जिनका आप जरूर ध्यान रखिएगा। फिलहाल दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं भाई आप सबने वीडियो को एंजॉय किया। अगर दोस्तों आपको वीडियो एंजॉय किया, आपने आपको वीडियो देख के अच्छा लगा, आपको ये वीडियो से कुछ इंफॉर्मेशन सीखने को मिला, तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, ताकि जो आपका दोस्त अगर वो कंफ्यूज है कि मुझे फैंटेसी खेलना है, फैंटेसी नहीं खेलना है, मैंने आज तक फैंटेसी में लॉस खाया तो कैसे उसको रिकवर कर सकते हैं, तो आप अपने दोस्तों की मदद कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपने अपने दोस्त की मदद की और आपका दोस्त आपकी मदद के चलते अच्छा कर पाया तो दोस्तों वो जरूर ना जरूर कहीं ना कहीं आपको उस चीज का क्रेडिट देगा। इसलिए एक अच्छे दोस्त की तरह मेरे इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। साथ ही में दोस्तों अगर आप फैंटेसी में कुछ और भी चीजें जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे comment जरूर कीजिए कि आप क्या चाहते हैं नेक्स्ट जो मेरा वीडियो आए वो किस टॉपिक पे आए और दोस्तों कैसे मैं आने वाले टाइम में आपकी मदद कर सकता हूं।